Hello everyone, welcome to PhD Jobs and Admissions. This is Ankita Sood and students, आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है क्योंकि आप सभी को पता होना चाहिए कि Banaras Hindu University से पीएचडी की Notification रिलीज कर दी गई है। सो, इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ इसकी Important Dates, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन कौन से डिपार्टमेंट्स में ये पीएचडी की सीट्स वेकेंट है एंड किस डिपार्टमेंट में कितनी सीट्स अवेलेबल है। इसके साथ ही मैं डिस्कस करने वाली हूँ ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग किस तरह से फिल कर सकते हो, एग्जाम का Syllabus क्या होगा एंड पेपर पैटर्न क्या होगा। सो, इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि हर एक चीज को डिटेल में मैं आज आप लोगों के सामने लेकर आने वाली हूँ। सो, स्क्रीन पर जो आप लोगों को नजर आ रहा है ये है Banaras Hindu University की ऑफिशियल वेबसाइट। सो, मैं आप लोगों को बता दूं कि इस यूनिवर्सिटी की दो ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं। अगर आप लोग पीएचडी के लिए अप्लाई करने आए हो तो आपको क्लिक करना होगा BHU online dot in पे। तो एक इस तरह का इंटरफेस आपको नजर आएगा। इसी पेज पर जब आप लोग स्क्रॉल करोगे नीचे की तरफ आप लोगों को एक ऑप्शन नजर आएगा RET REET information bulletin 2022। सो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस आपको नजर आएंगे, click to apply REET 2022 and bulletin REET main. ठीक है, सो यहाँ पे क्या है, आप लोगों को अप्लाई करने से पहले इंफॉर्मेशन बुलेटिन को अच्छे से पढ़ लेना है, अच्छे से इस चीज को समझ लेना है। तो जैसे ही हम लोग बुलेटिन पे क्लिक करते हैं हम लोगों को एक इस तरह की स्क्रीन नजर आएगी, अपनी स्क्रीन नजर आ जाएगी। ठीक है, सो ये है इंफॉर्मेशन बुलेटिन। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को पता चल जाएगा कि Important Dates क्या है, ठीक है, कैसे हम अप्लाई करेंगे एंड क्या क्या इसका पूरा प्रोसीजर एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये टोटल 50 पेजेस का इंफॉर्मेशन बुलेटिन आप लोगों को नजर आएगा। ठीक है, सो 50 पेजेस को डिटेल में पढ़ने तो वेस्ट होता है क्योंकि मैं आप लोगों को बताऊं तो सिर्फ बेसिक इन्फॉर्मेशन को ही आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, सो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Important Dates की। सो Important Dates की अगर बात करें तो यहाँ पे इसको चीज़ को डिटेल में मेंशन किया गया है कि आप लोगों को तो सबसे पहले BHU के एंट्रेंस टेस्ट के पोर्टल पे जाना है जो कि है www.bhuonline.in। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फिलिंग का प्रोसेस टेंथ मई से शुरू हो चुका है एंड इसकी लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट मई 2022। ठीक है, सो 31 मई से पहले पहले आप लोगों को ये फॉर्म फिल करना है। सो यहाँ पे ये पूरा इंफॉर्मेशन बुलेटिन जो है ये तीन चीजों के लिए है, सिंपल रीट के लिए है, MPhil, integrated MPhil and PhD। ठीक है, सो ये दोनों चीजों के लिए यहाँ पे इंफॉर्मेशन बुलेटिन है। सो, इसका एग्जाम कब होगा ये भी इंपॉर्टेंट है। सो, 25 जून को आप लोगों का ये एग्जाम होने वाला है, फिर चाहे वो रीट एग्जाम हो, एमफिल एग्जाम हो या फिर इंटीग्रेटेड एमफिल एग्जाम हो।
एंड एडमिट कार्ड आप लोगों के रिलीज कर दिए जाएंगे 25 जून से पहले, ठीक है। वन वीक पहले बोला है एग्जाम के यहाँ पे इंफॉर्मेशन जो है आप लोगों को एडमिट कार्ड से रिलेटेड दे दी जाएगी। सो, अब चलिए वन बाय वन इन चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, वैसे तो ये 50 पेजेस की इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, लेकिन जो हमारा मेन कंटेंट है वो ट्वेल्व पे, पेज नंबर 12 से शुरू होने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे तीन तरह के ऑप्शंस हैं। पहला है PhD through research entrance test, that is REET 2022, direct admission REET exempted. So यहाँ पे रीट एग्जेम्प्टेड भी कर सकते हैं, यानी कि अगर आप लोगों ने नेट गेट इस तरह का कोई एग्जाम क्वालिफाई किया है तो आप लोगों को ये एंट्रेंस टेस्ट नहीं देना है। एंड अगर आप लोगों ने ये एग्जाम क्वालिफाई नहीं किया है तो आप लोगों को पीएचडी के लिए रीट टेस्ट देना ही होगा, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है integrated MPhil and PhD and तीसरा है MPhil through MPhil entrance test. तो ये तीनों की चीजें यहाँ पे बताई गई हैं। अब इसके बाद बात करते हैं वन बाय वन कि कौन कौन से डिपार्टमेंट्स अवेलेबल हैं। सो, ये है अगर आप लोग रीट देना चाहते हो, ठीक है। सो, यहाँ पे डिपार्टमेंट्स है आर्ट्स, आयुर्वेदा, कॉमर्स, मेडिसिन, ठीक है। सो आप लोग देख सकते हो एंड मेन डिसिप्लिन भी यहाँ पे इनके बताए गए हैं, तो आप लोग अपने डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग देख सकते हो, ठीक है। सो अगर आप लोग रीट देना चाहते हो तो ये डिपार्टमेंट्स हैं, अगर रीट नहीं देना चाहते हो तो कौन कौन से डिपार्टमेंट्स हैं वो भी हम देखते हैं, जिसको हम बोलते हैं रीट एग्जेम्प्टेड कैटेगरीज। तो यहाँ पे arts, medicine, management, Sanskrit, social science and science and visual arts available है। सो, इसमें बताया गया है कि आप लोग रीट एग्जाम देने से कैसे बच सकते हो। अगर आप लोगों ने नेट जेआरएफ क्वालिफाई किया है, नेट लेक्चरशिप क्वालिफाई किया है या फिर गेट एग्जाम क्वालिफाई किया है तो आप लोगों को ये रिटन एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग डायरेक्टली इंटरव्यू प्रोसेस के लिए आप लोगों को कॉल यहाँ से आ जाएगा, ठीक है। So discipline in which no admission in PhD will be done in this academic session. So यहाँ पे ये कुछ डिपार्टमेंट्स हैं, कुछ डिसिप्लिन्स हैं जहाँ पे इस साल पीएचडी में एडमिशन्स नहीं होने वाली हैं, तो इस चीज़ को भी आप लोग देख सकते हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है main discipline, allied discipline combinations for REET and REET exempted candidates. So ये जो है ये REET and REET exempted candidates के लिए है अलाइड डिसिप्लिन। इसका मतलब ये होता है कि अगर आप लोग एक साथ दो सब्जेक्ट्स में पीएचडी करना चाहते हो तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। सो, इसमें कौन कौन से डिपार्टमेंट्स अवेलेबल हैं इसके लिस्ट आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। Faculty of arts, Arabic, Bengali, English, यहाँ पे बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं। आप लोगों का जो भी डिपार्टमेंट है आप लोग डायरेक्टली उसको यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पे देख सकते हो कितनी लंबी लिस्ट है ये, ठीक है। इसके बाद अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे जो कि इम्पोर्टेंट नोट है, ठीक है। इसमें बताया गया है कि किस तरह से आप लोगों की मिनिमम एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। सो, अगर आप लोग पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हो रीट और रीट एग्जेम्प्टेड के थ्रू, तो यहाँ पे 50% मार्क्स आप लोगों के मास्टर डिग्री में होने चाहिए, मिनिमम 50% आपके होने चाहिए, ठीक है।
सो डिपार्टमेंट वाइज यहाँ पे एलिजिबिलिटी बताई गई है, जैसे कि अगर हम बात करें faculty of arts, social science and science की, सो यहाँ पे बोला गया है कि मास्टर डिग्री होनी चाहिए आप लोगों के इक्विवेलेंट सब्जेक्ट में, ठीक है। एंड इसके साथ ही आप लोगों के 50% मार्क्स होने चाहिए, एमफिल की है नहीं की है दैट इज नॉट इम्पॉर्टेंट, ठीक है। दूसरा है यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स बोला गया है फिफ्टी पर, फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स है, ठीक है। सेकंड है यहाँ पे जैसे अगर हम बात करें संस्कृत विद्या धर्म विज्ञान शन के की, ठीक है। सो यहाँ पे एग्जामिनेशन कौन सा आपका क्वालिफाई होना चाहिए, आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए एंड मार्क्स, मास्टर डिग्री में एटलीस्ट 55% मार्क्स आपके होने चाहिए, ठीक है। सो इस तरह से यहाँ पे आप लोग देख सकते हो integrated MPhil and PhD programme. अगर आप लोग इंटीग्रेटेड कोर्सेज करना चाहते हो तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन बताई गई है एंड आप लोगों की एमफिल के लिए भी यहाँ पे क्वालिफिकेशन बताई गई है। क्योंकि इस वीडियो में मेजर फोकस हमारा पीएचडी पे है रहेगा, इसीलिए हम लोग सिर्फ पीएचडी वाली चीज़ों पे ही ध्यान देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, अब यहाँ पे रिलैक्सेशन की बात की गई है, ठीक है। रिलैक्सेशन जो स्पेशल कैटेगरीज होती हैं जैसे कि S C, S T, P W D and O B C and E W S, ठीक है। सो उनके लिए यहाँ पे बोला गया है पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो 5% रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। एंड उनके एकेडमिक रिकॉर्ड्स में भी 47 एंड 45% मार्क्स रिस्पेक्टिवली होने चाहिए, ठीक है। सो बाकी आप लोग इंटीग्रेटेड कोर्सेज में भी देख सकते हो। इसके बाद अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए वो है ये general note. So general notes में आप लोगों को यही बोला गया है कि पीएचडी जो है वो यहाँ पे रेगुलर होगी एंड पीएचडी में आप लोगों को पेपर देना होगा। एंट्रेंस टेस्ट की जैसे कि हम लोग इधर बात कर रहे हैं, सो एंट्रेंस टेस्ट देने के लिए आप लोगों को क्या करना होगा, वेरियस डिपार्टमेंट्स ये अलॉट करवाएंगे आप लोगों के अपने स्टेट में ही, आ, अपने स्टेट में ही आप लोगों के सेंटर होंगे, ठीक है। सो इसके यहाँ पे दो कंपोनेंट्स बताए गए हैं। एंट्रेंस टेस्ट के स्ट्रक्चर के बारे में बात की गई है। टेस्ट ए जो होगा उसमें आपका subject knowledge, assessment of logical and analytical capabilities and research methodology की बात की गई है। एंड यहाँ पे total hundred marks, sorry total hundred questions पूछे जाएंगे, जिसमें से कि 40 क्वेश्चंस जो हैं वो आपके Research Methodology से पूछे जाएंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो Research Methodology से 40 क्वेश्चंस एंड 60 क्वेश्चंस होंगे आप लोगों के सब्जेक्ट नॉलेज के, जैसे कंप्यूटर साइंस, संस्कृत, हिंदी, जो भी आप लोगों का सब्जेक्ट होगा, ठीक है। स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि 100 क्वेश्चंस आप लोगों को एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। एंड उन 100 क्वेश्चंस में से 40 क्वेश्चंस जो हैं वो होंगे आपके Research Methodology से एंड पासिंग मार्क्स आप लोगों को चाहिए 35। इसका मतलब ये है कि अगर आप लोग सिर्फ और सिर्फ Research Methodology की भी अच्छे से तैयारी कर लेते हो तो भी आप लोग इजीली इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। इस चीज़ की मैं आपको गारंटी देती हूँ।
सो Research Methodology की कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं फुल Syllabus नोट्स। ये नोट्स अपडेटेड नोट्स हैं जिसमें कि हर एक चीज़ को रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ, डायग्राम्स के साथ और ग्राफ्स के साथ प्रेजेंट किया गया है। इसके साथ ही हम आपको देते हैं 10 फुल Syllabus मॉक टेस्ट, यानी कि Research Methodology के जितने भी टॉपिक्स हैं सभी पे सेपरेट मॉक टेस्ट हम आपको देते हैं। साथ ही हम आपको देते हैं मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यू सीरीज। इन एमसीक्यू सीरीज से मैं आपको गारंटी देती हूँ कि एग्जाम में बहुत से क्वेश्चंस एज इट इज पूछे जाते हैं। एंड इसके साथ ही हम आपको देते हैं 1000 plus MCQs PDF on Research Methodology. ये questions most expected and most repeated questions हैं। हमारे बहुत से स्टूडेंट्स का हमें ये फीडबैक आता है कि उनके PhD एंट्रेंस एग्जाम में हमारे इसी कंटेंट से 40 में से 25 टू 30 क्वेश्चंस जो हैं वो एज इट इज पूछे गए थे। तो आप लोग देख सकते हो कि कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस आप लोगों के लिए। सो, अगर आप लोग भी Banaras Hindu University में PhD करने का अपना ड्रीम पूरा करना चाहते हो तो जल्दी से इस कोर्स को एक्सेस कर लीजिए। इसको एक्सेस करने के लिए आप लोग स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हो एंड हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। एंड इस कंप्लीट कोर्स की फी है सिर्फ और सिर्फ 599। एंड टेस्ट बी जो होगा ये आप लोगों का पर्सनल इंटरव्यू होगा, ठीक है। पर्सनल इंटरव्यू का क्या प्रोसेस रहेगा ये सब चीजें भी यहाँ पे डिटेल में बताई गई हैं, ठीक है। सो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो टेस्ट ए में 40% क्वेश्चंस Research Methodology से पूछे जाएंगे, जिसमें कि Syllabus में मेंशन किया गया है foundation of research, problem identification and formulation, research design, qualitative and quantitative research, measurement sampling, data analysis, interpretation of data, paper writing, use of encyclopedias and tools etcetera. And जो 60% होगा ये होगा आप लोगों के मास्टर लेवल के जो सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। 100 MCQs होंगे, आप लोगों को टोटल 150 मिनट्स मिलेंगे। 150 मिनट्स में आपको 300 मार्क्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। हर एक क्वेश्चन का वेटेज 3 मार्क है, 100 क्वेश्चन है 300 नंबर के, ठीक है। करेक्ट आंसर पे आप लोगों को प्लस 1 मार्क ऐड किया जाएगा एंड रॉन्ग आंसर पे माइनस 1 किया जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे क्राइटेरिया बताया गया है, कैंडिडेट्स को 35% मार्क्स स्कोर करने होंगे तभी वो एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। सो, इसको क्वालिफाई करने का एक बहुत अच्छा तरीका मैं आप लोगों को बताती हूँ, ठीक है। सो इसके बाद स्टूडेंट्स टेस्ट बी की अगर बात करें तो ये आप लोगों का पर्सनल इंटरव्यू होगा। इसका सिलेक्शन आप लोगों के रिटन टेस्ट के बेसिस पे ही होगा, यानी कि जो स्टूडेंट्स पेपर 1 में 35% मार्क्स स्कोर करते हैं उन्हीं कैंडिडेट्स को टेस्ट बी यानी कि इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा, ठीक है। सो इसके साथ ही बोला गया है the minimum qualifying marks for REET is two, 215 marks and REET exempted categories 65 marks for admission in PhD. तो इस चीज़ को हाईलाइट किया गया है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। इसके बाद अब नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे पास।
किस तरह से हम लोग अपना सेंटर सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग फिल करोगे तो वहां पे आप लोगों को फाइव स्टेप्स में इसको फिल करना होगा। तो सेंटर्स देख सकते हो, जैसे कि अंडमान निकोबार में एक सेंटर है, आंध्र प्रदेश में मल्टीपल सेंटर्स हैं, टोटल सेवनटीन सेंटर्स है, ठीक है। आसाम में फाइव है, बिहार में ट्वेल्व है। तो आप लोग अपनी जो नियरेस्ट सिटी है, ठीक है, वहां पे डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। तो ये मल्टीपल सेंटर्स हैं, ये दिया गया है पेज नंबर थर्टी सेवन में, तो आप लोग इसको जरूर देखिएगा, ठीक है। सो अगेन पेज नंबर एट पे हम आते हैं, जहां पे कि बताया गया है फाइनल डेट्स के बारे में, ठीक है। एंड एग्जाम कब होगा, टेस्ट ए होगा आप लोगों का पच्चीस जून को, एंड टेस्ट बी जो कि आप लोगों का इंटरव्यू है, इंटरव्यू होगा आप लोगों का फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में। एंड इंटरव्यू के लिए मैं आप लोगों को बता दूं कि इंटरव्यू के लिए आप लोगों को अपने स्टेट में नहीं कॉल किया जाएगा। जो भी कैंडिडेट्स टेस्ट ए को क्वालिफाई करते हैं उन लोगों को Banaras Hindu University के मेन कैंपस में ही जाकर के इंटरव्यू देना होगा। तो इस चीज़ को आप लोग अभी नोट कर लीजिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाद में किसी भी तरह का कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सो एडमिट कार्ड्स का अगेन यहाँ पे बोला गया है कि पच्चीस जून को एग्जाम है, तो उससे वन वीक पहले आप लोगों को एडमिट कार्ड्स अलॉट करवा दिए जाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे। सो आप लोगों को एडमिट कार्ड्स के साथ साथ क्या करना है, अपना फोटो आईडी प्रूफ और ये सब चीज़ों को लेकर जाना है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगी, एक तो यहाँ पे इन्होंने अपना एडमिट कार्ड से related help desk phone number दिया है, आप लोग इसको भी नोट कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एंड जितने भी Important Dates हैं, ठीक है, जितनी भी Important Dates हैं इस वाली स्लाइड का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सो that आप लोग कोई भी पॉइंट को मिस ना करो, ठीक है। सो, इसके साथ ही अब हम बात करते हैं रिजल्ट्स का। यहाँ पे क्या बोला गया है, रिजल्ट की बात की गई है कि आप लोगों का पहले तो आ जाएगा रिटन टेस्ट का रिजल्ट, ठीक है। रिटन टेस्ट के रिजल्ट के बाद आप लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। सो इधर बोला है कि टेस्ट देने से पहले आप लोग एडमिट कार्ड में केयरफुली चेक कर लीजिए अपना name, gender, category, photograph, signature, course name, course code, ये सब चीज़ों को ज़रूर चेक कर लीजिए, क्योंकि मेन मोमेंट पे अगर कुछ भी मिस होता है तो यहाँ पे बोला गया है, साफ बताया गया है कि कंट्रोलर लास्ट मोमेंट पे कुछ भी नहीं कर सकते। तो जैसे ही एडमिट कार्ड आते हैं फर्स्ट डे पे उसको डाउनलोड करके हर चीज़ को क्रॉस चेक कर लीजिए, ठीक है। सो, हर एक चीज़ को यहाँ पे अच्छे से बताया गया है। आई होप मैंने हर एक चीज़ प्रेजेंट कर दी है। अगर आप लोगों को फिर भी लगता है कि कोई पॉइंट मिस हो चुका है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हो, हमारी टीम डेफिनेटली आप लोगों की हेल्प करेगी। सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट Notification है, जल्दी से जल्दी आप लोग अप्लाई कीजिए, बिल्कुल भी देरी मत कीजिए। So thank you so much.